साल दो एर तेस के आठ महीने निकल चुके हैं तुने भी साल के सुरुवात में बहुत सारे गोल्स बनाया होंगे कि आज मैं सुबा उठूंगा, डेली जिम जाओंगा, हेल्दी खाओंगा, फोन कम यूज करूंगा, डिसिप्लीन में रहूंगा, बहुत सारे प्लान बनाया होंगे लेकिन एक बात बता, क्या आज वो सब आठ मीने बाद भी तु कर रहा है, उनमें से एक दो भी कर रहा है, नहीं कर रहा न अरे गिन के देख एक भी नहीं कर रहा क्यूं? क्या हो गया तुझे? क्या हो गया जिसने तुझे वो सब करने से रोग दिया उन सारी अच्छे आदतों को करने से रोग दिया जिसे तु पूरे साल करने वाला था देख भाई मैं तुझे एक बात बहुत क्लियर बता देता हूँ कि अगर तु अभी दर्द जेल लेगा न तो बात में तुझे दुख नहीं जेलना पड़ेगा दर्द और दुख का एक खास मसला यह है कि दर्द इंसान को मजबूत बना देता है और दुख जीतेजी इंसान को मार देता है देख मुझे पता है कि तु हमेशा सोचता है पर सुरुवात नहीं कर पाता है कोई बात नहीं कॉपी पेन लेके बैट और लिख लिख अपने गोल्स अपने परपस परपस अपने जिंदगी का कि क्या करना है तुझे जिंदगी में उसको लिखने के बाद प्लानिंग कर कैसे करना है उसे कैसे पाएगा तु जो तु चाहता है कितना वक्त लगेगा रास्ते क्लियर कर उस गोल्स के किस रास्ते पे जाएगा किस डाइरेक्शन में जाएगा तो तू उसे पाएगा वहर्मा ऐसे बीना गोल्स और बीना प्लानिंग के कैसे कर पाएगा तो कुछ बड़ा अपनी जिंदगी में मान ले तू किसी दिन घर से निकलिए और अब तुझे अगर यही नहीं पता कि तेरा लक्ष क्या है तुझे जाना का है तो फिर तू अलग-अलग रास्तों पैसी भटकती ही रह जाएगा इसलिए सबसे पहले तो अपने गोल्स क्लियर कर अपने परपस क्लियर कर फिर रास्ते खुद बखुद तू बना ही लेगा अब जब गोल्स क्लियर हो गया और पानिंग कर ली तो अब तू इंतजार करेगा अगले मंडे से स्टार्ट करनेगा नहीं अब भी उठ अब भी स लोग अगर बोलते हैं कि यार रात बर सोता ही राता है तो अरे रात बनी यह सोने के लिए यार सरीर को आराम नहीं मिलेगा तो तेरा सिहत ठीक नहीं रहेगा सिहत ठीक नहीं रहेगा काम कैसे करेगा साथ से आठ गंटे नीद बहुत जरूरी है सुबह उट के कम से कम 10 मिनट मेडिटेशन तेरी मेंटल हेल्थ के लिए और कम से कम 20-30 मिनट एक्सरसाइज तेरी फीजिकल हेल्थ के लिए पहुत ही जरूरी है एक दिन भी अपने आपको लूज मत छोड़ अगले 6 महिने में जो तु होगा न तेरे आसपास वाले हैरान हो जाएंगे तुझे तेखकर अरे अब तो उठ और कितना मोटिवेशन चाहिए तुझे उठ और चल अपने काम पे लग कब तक ऐसा 100-100 यूटूब मोटिवेशन देखते रहेगा फोन को अब भी क्या भी बंद कर और अपने काम पे लग अगर एक वीक भी अपने इस रूटीन को फॉलो करने खुद को वेल डिसिप्लीन बनाने की हिम्मत है तुझ में तभी इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि मेरे इस वीडियो की वज़ा से जब तेरे जिंदगी में कुछ अच्छा बदलाव आए तो तुझ वापस इस चैनल पे आए और बोले कि तुने अपने पावर को पहचान लिया है तुझे अब पता आए कि तुझ क्या चीज है और अपने दम पे पुरे खांदान का किस्मत बदल के रखतेगा तू दोस्तों मोटिवेशन के चक्कर में कोई बात मेरी पुरी लग गई हो तो सौरी पर मैं लिटरली चाहता हूँ कि आप सभी अपने जिन्दगी में बहुत सक्सिस्फूल हो और अपने माबाप का सर गर्फ से उचा कर सके जैहिन जैवारत जैवारत